आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
यहाँ पर हमें crocodile की दो स्पीशीज़ की क्लासिफिकेशन एक चार्ट में दिखाई हुई है और इस चार्ट को देखकर हमें बताना है कि crocodile कौन से ऑर्डर से बिलोंग करता है। अब ये तो हमें पता ही है कि क्लासिफिकेशन एक ऐसी प्रोसेस है जिसके थ्रू हम सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स को इनकी सिमिलैरिटीज़ और डिसिमिलैरिटीज़ के बेसिस पे कुछ कन्वीनियंट कैटेगरीज में प्लेस करते हैं, लेकिन क्लासिफिकेशन या टेक्सोनॉमी की ये जो प्रोसेस है, ये सिंगल स्टेप की एक सिंपल प्रोसेस होने के बजाय एक काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है, क्योंकि यहाँ पर हमें कई सारे लेवल्स मिलते हैं, या हम कह सकते हैं कई सारी रैंक मिलती हैं, और इन्हीं रैंक से मिलकर हमारी टेक्सोनॉमिक हायरार्की बनती है। तो यहाँ पर अगर हम डिफरेंट रैंक्स को कंसिडर करें crocodile के केस में, सबसे पहले हमें दिया हुआ है एनिमेलिया। तो एनिमेलिया हो गया इसका किंगडम, जिसको कॉमनली हम एनिमल किंगडम के नाम से भी जानते हैं। फिर किंगडम के अंदर इसके नीचे आता है हमारा फाइलम। तो crocodile के फाइलम का नाम है कॉर्डेटा, जिसके मेंबर्स को हम कॉर्डेट्स कहते हैं। फर्दर कॉर्डेट्स के अंदर ये वर्टिब्रेटा नाम के सब फाइलम में आता है, जिनके पास बैकबोन या वर्टिब्रल कॉलम होता है। उन एनिमल्स को इसमें हम प्लेस करते हैं। Fishes, amphibians, reptiles, birds, mammals, वो सब यहीं पर आ जाते हैं। और फिर फर्दर हमारे पास रेप्टिलिया नाम की एक क्लास होती है, जिसमें सभी रेप्टाइल्स को हमने प्लेस किया हुआ है। क्लास के बाद हमारी टेक्सोनॉमिक हायरार्की में जो रैंक आती है उसी को हम ऑर्डर कहते हैं। तो ये क्लास के बाद जो लिखा हुआ है ये हो गया हमारा crocodile का ऑर्डर। ऑर्डर के बाद आ गई हमारी फैमिली, इसके बाद में क्रोकोडिलस हो गया इसका जीनस, और ये दोनों जो हमें नेम्स दिए हुए हैं ये है इनके स्पेसिफिक एपिथेट या स्पीशीज के नेम। नाइल crocodile को हम बोलते हैं क्रोकोडिलस नाइलोटिकस और सॉल्ट वाटर crocodile को क्रोकोडिलस पोरोसस। लेकिन यहाँ पर ऑर्डर हमसे पूछा गया था, तो क्लियरली जो हमारा क्लास के बाद और फैमिली के पहले रैंक आएगा टेक्सोनॉमिक हायरार्की में, यही हमारा ऑर्डर होगा। और लॉरिकेटा एक ऐसा ऑर्डर है रेप्टाइल्स के अंदर आने वाला, जिसमें हम देखेंगे कि हमें एक बोनी टाइप का आर्मर इन एनिमल्स की बॉडी पे मिलेगा। तो इस ऑर्डर में हम देखते हैं कि बड़े साइज के काफ़ी स्ट्रॉन्ग कार्निवोरस या प्रेडेशियस रेप्टाइल्स हमें मिलते हैं, हम कह सकते हैं। और इनका कैरेक्टरिस्टिक फीचर ये है कि रिजेस वाला एक बोनी आर्मर इनकी पूरी बॉडी को, यानी इनकी बैक और टेल को कवर करके रखता है। जैसे crocodile के भी हम स्किन में देखते हैं कि इस तरह का बोनी आर्मर प्रेजेंट होता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर crocodile के ऑर्डर के लिए हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी लॉरिकेटा, जिसमें हम रेप्टिलिया क्लास के अंडर लार्ज प्रेडेशियस रेप्टाइल्स को प्लेस करेंगे, जिनके पास एक बोनी आर्मर होगा उनकी बैक और टेल को कवर करने वाला।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।